भयंकर से भयंकर सूखी खांसी, कफ वाली खांसी, गले का दर्द या फिर गले का सूजन हो दोस्तों, और इसके साथ साथ जो फेफड़ों में बलगम जमा हो जाता है ना, उससे बड़े तो बड़े बच्चे भी बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। बच्चों को इतनी खांसी आती है कि बच्चों की जो पसलियाँ है ना, वो दुखने लग जाती है, गले में भयंकर दर्द होता है। इन सभी चीज़ों से आप तुरंत राहत पाने के लिए मैं आपके साथ यहाँ पे दो रेमेडी शेयर कर रही हूँ, सूखी खांसी की और कफ वाली खांसी की। अगर आप सिर्फ दो बार ये रेमेडी ले लेंगे ना दोस्तों, तो खांसी कब छू मंत्र हो जाएगी आपको पता भी नहीं लगेगा, इतनी ज़्यादा फायदे की है। तो दोस्तों हमने यहाँ पे ये ले ली है काली मिर्ची, जो खांसी के लिए और गले के लिए रामबाण होती है। चाहे गले में स्वेलिंग हो या बहुत ज़्यादा खांस खांस कर गला छिल गया हो, तो उसके लिए आप ये रेमेडी अपना सकते हो। आज की हमारी दोनों ही रेमेडी ऐसी हैं दोस्तों, जिसमें आपको ना भूनने का झंझट है ना पकाने का झंझट है। अगर आप लंबे प्रोसेस वाली रेमेडी नहीं बना पाते हैं ना, तो आप इस रेमेडी का इस्तेमाल कीजिए। सूखी खांसी और कफ वाली खांसी के लिए एकदम रामबाण है ये। काली मिर्च जीवाणुरोधक होती है दोस्तों, जो बदलते मौसम में आपको इन्फेक्शन होता है ना, उससे आपको बचाती है। और इसके अंदर पेपरिन नामक एक तत्व होता है जो सर्दी खांसी जुकाम के लिए और वो दर्द निवारक होता है दोस्तों, तो आपको इससे तुरंत लाभ मिलने वाला है। आप बिल्कुल इसको आजमा सकते हैं। बीच-बीच में मैं आपको छोटे-छोटे टिप्स भी बताऊंगी किस चीज़ के लिए ये कैसे फ़ायदा करेगी, और बिल्कुल कम चीज़ों में और कम मेहनत में ये बनने वाली है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। और एक बार में आपको ढेर सारी काली मिर्ची का सेवन नहीं करना है, सिर्फ पाँच से सात काली मिर्ची आपको ले लेनी है। भयंकर से भयंकर रुका हुआ गला, बंद गला, स्वेलिंग वाला और खांस वाला एकदम ठीक हो जाएगा दोस्तों। तो मैंने यहाँ पे ये छः सात काली मिर्ची का पाउडर बना कर ले लिया है। आपको भी पाउडर बना कर लेना है, ना मिर्ची को आपको सेकना है पहले, ना पकाना है, कुछ नहीं करना है, सिर्फ आपको सात काली मिर्ची का यहाँ पे पाउडर बनाकर ले लेना है। अगर बड़ों के लिए बना रहे हैं तो, बच्चों को दे रहे हैं तो चार काली मिर्ची काफ़ी है। अब इसके साथ में हमें ले लेना है यहाँ पे घी दोस्तों। अगर गाय का घी आपके पास है तो उससे अच्छी तो कोई बात ही नहीं है, लेकिन नहीं है तो आप यहाँ पे भैंस का घी भी ले सकते हो। इसको अच्छे से मिक्स करें और इसको आप, ये घी जो है ना हल्का सा गर्म है, बिल्कुल हल्का सा गुनगुना होना चाहिए, तभी आप इसको मिलाकर इसका सेवन कर लें। बाई चांस अगर आपके गले में स्वेलिंग नहीं है, गला छिला हुआ नहीं है और आपको खांसी आ रही है ना दोस्तों, तो आप घी की जगह पे सिर्फ शहद मिला ले, जो हनी होता है ना वो मिला ले। ये छिले हुए गले के लिए और जिस गले में कांटे से चुभते रहते हैं या सूखता ज़्यादा है और स्वेलिंग ज़्यादा है उसके लिए है। अगर आपको खाली सूखी खांसी आ रही है ना तो आप इसमें शहद मिला कर ले सकते हो। गले की जो स्वेलिंग है सूजन है, दर्द है, उसमें आपको तुरंत लाभ मिलेगा एक से दो बार में ही। और अगर गले में ज़्यादा स्वेलिंग है, ज़्यादा दुख रहा है ना, तो आप नमक का पानी लें गुनगुना और उससे गरारे ज़रूर कर लें एक से दो बार, तो आपको और जल्दी आराम मिलेगा दोस्तों। तो ये थी हमारी सूखी खांसी, गले की स्वेलिंग और छिले हुए गले के लिए रेमेडी दोस्तों। इसके बाद में मैं कारगर सी रेमेडी आपको कफ वाली खांसी के लिए बता रही हूँ। यहाँ पे बेहद फायदा करेगी, सिर्फ आपको दो से तीन बार ही लेना होगा, एक दिन में आप दो बार ले सकते हैं, इतने में ही आपको बहुत सारा फर्क नजर आएगा दोस्तों। अगर आपको आराम लगे तो आप दो दिन इसे लगातार ले सकते हैं, आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। तो ये हमारे पास अदरक है दोस्तों, और अदरक का तो आपको पता ही है आपकी सेहत के लिए कितनी अच्छी होती है, सर्दी खांसी जुकाम के लिए कितनी अच्छी होती है, और ये हमारी इम्यूनिटी को भी मजबूत बनाती है, जिससे कि ये सारी बीमारियां होती हैं ना, ये हमें कम पकड़ती हैं दोस्तों। अदरक का अपना एक अलग ही महत्व होता है दोस्तों, और सर्दियों के मौसम में तो ये और भी ज़्यादा खास हो जाती है। बदलते मौसम में जैसे अभी पीछे बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही थी, अब मौसम चेंज हुआ है एकदम से, तो इस समय जो है ना वायरल बीमारियां, गले का इन्फेक्शन, ये सभी चीज़ें बहुत ज़्यादा चलती हैं, तो उसमें आपको ये बेहद लाभ करती हैं। तो आपको ले लेना है अदरक और इसका हम रस बनाएंगे। तो रस आपको इस तरीके से बना लेना है, आप अदरक को ग्रेट करके किसी कॉटन के कपड़े पे और उसको अच्छे से पोटली बनाकर और इसका पूरा रस निकाल ले दोस्तों, हाथ से दबाकर इस तरीके से बिल्कुल आसानी से आप इसका रस निकाल लेंगे, आपको टाइम नहीं लगता है, तुरंत ही बढ़िया सा रस निकल आता है। और इस रस को आप फ्रिज में चार पाँच दिन तक स्टोर करके रख सकते हो। इसके लिए आपको कुछ भी नहीं करना, सिर्फ ढक्कन लगाकर फ्रिज में रख लेना है। जब भी आपको इस्तेमाल करना पड़े तब आप इसमें से एक चम्मच निकालकर हल्का सा गर्म कर लें इसको, और फिर आप इसका इस्तेमाल करें, क्योंकि आप सर्दी जुकाम गले के लिए, कफ के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं ना, तो ठंडा लेना ठीक नहीं है, और गर्म दूध वगैरह में आप डाल रहे हैं तो ये एकदम ठीक है आपके लिए। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच अदरक का रस ले लिया है, और ये दोस्तों आपके कफ को जो है ना छाती में बिल्कुल भी नहीं जमने देता है। जैसे आपको सर्दी खांसी बलगम की शिकायत होती है और आप इस तरीके से अदरक के रस का सेवन कर लेते हैं ना शहद के साथ में, तो जितना भी जमाव है कफ का चेस्ट के अंदर वो पूरा साथ साथ बाहर निकलता रहेगा और बाद में आपको बिल्कुल दिक्कत नहीं होने वाली है। जैसे ही आपकी खांसी ठीक होगी ना, तो कई बार क्या होता है चेस्ट में बलगम जमा हुआ रह जाता है, वो क्या होता है दवाई खाने से हो जाता है, खांसी तो ठीक हो जाती है लेकिन बलगम जो है छाती में ही जमा रह जाता है। तो इस तरीके से आप इसका सेवन एक चम्मच अदरक का रस और एक चम्मच शहद मिलाकर आप दो बार ले सकते हैं, तो बिल्कुल भी बलगम जमा नहीं होगा और जितनी भी आपको खांसी आ रही है ना बलगम वाली, कफ वाली, वो तुरंत ठीक हो जाएगी दोस्तों। फेफड़ों में जमा जो बलगम होता है ना उसको निकालने के लिए तो ये रामबाण है, आप आजमा कर देखना। जब भी आप सर्दी खांसी जुकाम के लिए घरेलू नुस्खे अपना रहे हैं ना दोस्तों, तो आप इनके साथ में गर्म पानी का सेवन करें।
गुनगुना सा पानी आप पीने के लिए लें। ठंडा पानी अगर आप पियेंगे ना तो आपको आराम जल्दी नहीं होएगा, तो आपको हल्का सा गुनगुना पानी ही पीना है। और जब भी आप ये ले रहे हैं ना नुस्खा, तो आप क्या करें, इसके एक घंटे बाद तक आप पानी भी ना पिए दोस्तों। इसको ऐसे ही आप धीरे धीरे गले में लगकर जाने दें तो आपको जल्दी राहत मिलेगी। तो ये हमारी बहुत ही यूजफुल सी रेमेडी थी, आप बच्चों से लेकर बड़ों तक इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है, आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, क्योंकि इस मौसम में ये सभी चीज़ें सभी को बहुत ज़्यादा परेशान कर रही हैं और इससे बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। आजमाई हुई रेमेडी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, तो शेयर करना तो बनता है। और आज का वीडियो अगर आपको पसंद आया हो ना दोस्तों, तो आपका एक प्यारा सा लाइक ज़रूर दे देना, कमेंट करके ज़रूर बताना आज की रेमेडी आपको कैसी लगी। चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।